Hello, welcome back to my channel preetidiaries में मैं प्रीति झा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अभी मॉर्निंग का टाइम है, मैं झाड़ू लगा रही हूँ। झाड़ू लगाने के बाद नाश्ता बनाना है, अभी तक नाश्ता नहीं बना है। तो मैं यहाँ सारा पहले डेली इसको झाड़ देती हूँ, उसके बाद अच्छे से झाड़ू लगा देती हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में जो होता है है बहुत सारे काम हो जाते हैं, तो जल्दी उठना पड़ता है। आज मैं थोड़ा सा लेट हो गई क्योंकि आज संडे है। संडे को मैं थोड़ा सा आज आ, सात बज गए उठने में, तो मैं यहाँ झाड़ू लगा दिया है। अब मैं बना रही हूँ पंच दाल जो होता है ना, पांच तरह के दाल को एक साथ मिक्स करके बनाया जाता है, तो वही दाल बना रही हूँ। मूंग का है, अरहर है और काली दाल है, इसमें उड़द भी मिक्स है और मसूर भी है, काली मसूर भी है। तो बहुत ही हेल्दी होता है। तो सुबह के नाश्ते में आज मैं बनाऊंगी यही तड़का वाली दाल, पांच तरह की दाल को मिलाकर, और bhindi ki sabji और रोटी। आज का ब्रेकफास्ट यही रहेगा। आ, सबको बहुत पसंद आता है मेरे घर में ये दाल, मुझे भी बहुत ही पसंद आता है। डेली तो नहीं बनाती हूँ, पर वीक में एक दिन कोशिश करती हूँ कि ज़रूर बना दूँ। तो दाल मैंने चढ़ा लिया है। यहाँ मैं बाहर की सीढ़ियों पर झाड़ू लगा रही हूँ, क्योंकि लेट उठी तो एक साथ पूरा झाड़ू नहीं दे पाई थी, पूरे घर में मैं लगा लिया। उसके बाद मैंने जब दाल चढ़ा दिया, उसके बाद मैं बाहर के सीढ़ियों पर झाड़ू लगा रही हूँ, क्योंकि बाहर भी तो साफ़ रहना बहुत ज़रूरी है। अगर जो वो बाहर गंदा रहेगा घर के आगे तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो मैं डेली कोशिश करती हूँ कि मैं उसमें भी झाड़ू लगा दूँ, पोछा लगा लूँ, और मैं करती भी हूँ। घर में जब भी झाड़ू पोछा करती हूँ तो बाहर भी डेली कर ही देती हूँ। साफ़ सुथरा मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ मैं जल्दी जल्दी झाड़ू लगा रही हूँ। झाड़ू लगाने के बाद आज संडे है, मुझे जन्माष्टमी के लिए लड्डू गोपाल जी के लिए कपड़े लाने हैं। मेरे पास छोटू लड्डू गोपाल जी हैं जीरो साइज के, तो मैं उन्हीं का पूजा करती हूँ जन्माष्टमी के दिन। तो गैस ख़त्म हो गई है, दाल बनी भी नहीं थी और गैस ख़त्म हो गई, तो मैं यहाँ गैस सिलेंडर को लगा रही हूँ। सिलेंडर लगाने के बाद मैंने इस तरह से भिंडी को काटा है, उसमें मैं मिला लूँगी हल्दी, मिर्च पाउडर मिलाकर उसको कुछ देर के लिए छोड़ दूँगी मिक्स करके।
ये bhindi ki sabji बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग भी एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। झटपट बनकर तैयार भी हो जाता है और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा लगता है खाने में। बच्चे भी इसे बहुत अच्छे से खाते हैं। तो मैं डाल रही हूँ सरसों तेल में जीरा, उसके बाद प्याज। आप हरी मिर्च डाल सकती हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मेरे घर में तीखा बहुत ही कम खाते हैं सब। जब प्याज हो जाएगा तो फिर मैं इसमें वही भिंडी डाल दूँगी। भिंडी डालने के बाद इसे धीमी गैस करके चला लेना है और दो से चार मिनट में ये सब्ज़ी बनकर रेडी हो जाती है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, फटाफट रेडी हो जाता है। तो भिंडी की सब्ज़ी में मैं नमक बाद में डालती हूँ। तो देखिए यहाँ पर bhindi ki sabji अब बस बनने ही वाली है। अब मैं बनाऊँगी रोटी। भिंडी की सब्ज़ी इधर बन रही है, दूसरे गैस पर मैं रोटी। जब तक भिंडी की सब्ज़ी बन रही थी मैंने रोटी भी बना ली और ये टप्पू का ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है। यहाँ मैं नहा कर आ गई हूँ। टप्पू हमेशा बेड को कुछ न कुछ कर ही देता है। वो अकेले है तो कभी वो पिल्लो से, कुशन से, यही सबसे खेलते रहता है। टॉय से वो बहुत कम ही खेलता है। तो दिन भर में तीन चार बार मुझे बेड करना पड़ता है। अच्छा नहीं लगता है कि बेड ऐसा वैसा हो। तो अभी टप्पू मुझसे बोला कि मुझे नमकीन खाना है, तो बाहर की चीज़ें मैं उसे चाहती हूँ कि मैं ना दूँ, तो इसके लिए मैं घर में ही बना रही हूँ। मैदा मैंने दो कप लिया है, उसमें अजवाइन, नमक, सरसों तेल सरसों तेल नहीं, अभी मैंने इसमें रिफाइन डाला है और इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स करेंगे। जब ये हमारे हाथ में कुछ इस तरीके से आने लगेंगे, मुट्ठी में बंद हो जाएँगे, तब ये बिल्कुल तैयार है गूँथने के लिए। तो हल्का हल्का पानी डालकर मैंने मैदे को गूंद लिया है। कुछ देर इसे ऑयल लगाकर ढककर छोड़ देने के बाद यहाँ मैंने फिर से उसका मसाज किया। मसाज करने के बाद इसकी लोई बना रही हूँ। लोई बनाने के बाद हम इसे बेल लेंगे। बहुत ही इजी हो जाता है, होता है ये बनाना। घर पर आप इजी बना सकते हैं और खा सकते हैं, सबको खिला सकते हैं। शाम में चाय के साथ जब कोई गेस्ट आए तो उनको भी दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है। मैं हमेशा घर में ही बनाकर इसे रखती हूँ कि कोई आए तो उसे दें चाय के साथ, और हम लोग भी शाम में चाय के साथ इसे लेते हैं। तो चाकू से इस तरह से कट कर लेंगे। थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी मैंने गूँथते टाइम डाला था ताकि ये अच्छा हल्का बने।
यहाँ मैं इसको काट लूँगी। दूसरे गैस पे मैंने रिफाइंड ऑयल गरम करने के लिए चढ़ा दिया है। है तेज़ आँच पर इसे फ्राई करना है, तभी ये कुरकुरे बनेंगे, क्योंकि ये जब लूज हो जाएगा तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगता है। ये एकदम कुरकुरे बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरीके से मैंने काट लिया है। दो तरीके से इसे काट कर बनाया जाता है। मैं आज इसी तरीके से काट रही हूँ, किसी और दिन आपके साथ शेयर करूँगी दूसरा तरीका भी काटने का। तो ऑयल गरम हो चुका है तो मैं इसमें डाल दूँगी। गैस को एकदम तेज़ रखना है ताकि ये ऊपर देख रहे हैं ना, ये ऊपर सा मैं डाल रही हूँ और ऊपर की तरफ़ आ रहे हैं क्योंकि ऑयल बिल्कुल गरम है। ये बहुत ही हल्का बनकर तैयार हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप लोग भी ज़रूर बनाइए और खाइए। बहुत ही ज़्यादा शाम के लिए एक बहुत ही अच्छा snacks है। तो यहाँ मैंने पूरा बना लिया है, आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है, बहुत अच्छा लग रहा है ना। बनाने में तो टाइम लगा है, लेकिन खाने में तो बहुत टेस्टी हो जाता है। अब इसे एयर टाइट डब्बा में मैं बंद करके रख दूँगी। ये 10 से 15 दिन, एक महीने तक आराम से आपको ज़्यादा बनाकर ज़्यादा दिनों के लिए भी रख सकते हैं। डब्बों में बंद करके ये रहते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आज का ब्लॉग पसंद आया हो तो इसे प्लीज़ लाइक।